Hello everyone, welcome back to code with NM. आज का वीडियो में हम जो लास्ट एट क्वेश्चन है जो प्रैक्टिस कर रहे थे हम लोग C programming का HackerRank पे, वो एट क्वेश्चन को खत्म करेंगे और हमारा C programming का पार्ट HackerRank पे खत्म हो जाएगा। तो ये रहे वो एट क्वेश्चन, उसमें से तीन मीडियम है, एक इजी है और बचे हुए जो चार है वो हार्ड है। तो ईजी वाले से चालू करते हैं, बॉक्सेस के ऊपर है। तो इसमें हमें चार इनपुट लेना है, मतलब लेंथ, विड्थ और हाइट लेना है बॉक्सेस का। और कंडीशन ये दिया गया है कि जो हाइट है वो 41 फीट से कम होगा तो उस बॉक्सेस को आप एक्सेप्ट कर लो और उसका वॉल्यूम आउटपुट में प्रिंट कराना है हमें। तो यहाँ पे जैसे आप इनपुट देख सकते हैं फाइव फाइव फाइव, तो फर्स्ट है लेंथ, विड्थ और हाइट। तो 41 से 5 कम है, यस, तो ये वाला हम लोग एक्सेप्ट कर सकते हैं। और इसका वॉल्यूम निकालने के लिए length into breadth into height, और उसका आउटपुट आप देख सकते हैं यहाँ पे 125 आएगा। तो यहाँ पे उन्होंने दिया है। सेकंड वाले में उसका हाइट 40 है, 41 से ज़रा सा कम है, तो वो भी एक्सेप्ट कर सकते हैं और उसका वॉल्यूम जो है वो 80 आ रहा है। पर लास्ट दो में आप देख रहे हैं 41 एग्जैक्ट मैच है तो नहीं लेंगे हम लोग, और ये 42 है उसको भी नहीं लेंगे because 41 से ग्रेटर है। तो होप आपको समझ गया इसमें क्या करना है। आइए इसका कोड देखते हैं। यहाँ कोड पे आप देख सकते हैं कि पहले ही उनने मैक्स हाइट हमें यहाँ डिफाइन करके दिया है और एक यूजर डिफाइन स्ट्रक्चर बनाया है और दो फंक्शंस बनाया है जिनमें से हमें वैल्यू रिटर्न करना है। तो सिंपल है, मैं यहाँ पे पहले हमारे वेरिएबल्स डिक्लेयर कर देता और उनने यहाँ पे लिखा भी है कि यही तीन को डिक्लेयर करना है, तो यहीं से हम लोग कॉपी पेस्ट कर लेते हैं और ये तीन वेरिएबल्स डिक्लेयर कर दिए हैं आपने, लेंथ, विड्थ और हाइट। और याद रखना ये स्ट्रक्चर है तो स्ट्रक्चर अगर आपको एक्सेस करना है लेंथ, विड्थ और हाइट तो वो पॉइंटर से होंगे। तो यहाँ पे पहले हम रिटर्न करवा देते हैं और हमें रिटर्न करना है तो स्ट्रक्चर का नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉक्स, और यहाँ पे उनने बॉक्स भी उसका ऑब्जेक्ट बनाया तो बी डॉट लेंथ आएगा यहाँ पे। और फिर वॉल्यूम रिटर्न करना है तो length into breadth into height या length into width into height होता है। तो यहाँ पे हमने विड्थ लिया है तो विड्थ करेंगे और मैं बस तीनों को मल्टीप्लाई कर रहा हूँ और यहाँ से वॉल्यूम रिटर्न हो जाएगा हमारा इंट मेन में। और इंट मेन में उनने सब प्रिंटिंग स्टेटमेंट लिखा ही है तो हमें उसका टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब खाली हमें एक कंडीशन चेक करनी है यहाँ पे, तो हमने करवा दिया वॉल्यूम को, हम लोग यहाँ से रिटर्न करा रहे कैलकुलेट करके। बस अब चेक करना है कि जिसका हाइट 41 या 41 से ज़्यादा है तो वो एक्सेसिबल ना हो, तो उसके लिए यहाँ पे हाइट को लेस देन, और यहाँ पे हमें 41 नहीं लिखना है, यहाँ पे हम मैक्स हाइट लिख सकते हैं क्योंकि उनने उसी में उसका वैल्यू ये करके दिया है हमें। तो यहाँ से हम रिटर्न कराएंगे ट्रू, नहीं तो फॉल्स, और एग्जीक्यूट करके देखते हैं, कुछ एरर रहेगा तो फिर उसे सॉल्व करेंगे।
तो आप देख सकते हैं कोई एरर नहीं है और एग्जैक्ट आउटपुट आ रहा है। देखते हैं बाकी टेस्ट केस के लिए हमारा कोड राइट है कि नहीं। तो देख सकते हैं सारे टेस्ट केसेस के लिए राइट है और मीडियम वाले पे बढ़ते हैं, जो तीन मीडियम बाकी है, फिर हार्ड देखेंगे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Permutations of Strings. ये मीडियम लेवल का क्वेश्चन है और इसमें हमें इनपुट दिया जाएगा स्ट्रिंग के फॉर्मेट में। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं दो इनपुट दिया है ए बी और सी डी, और आउटपुट क्या जनरेट करना है, इसके कितने पॉसिबल परम्यूटेशन हो सकते हैं, वही है हमारा क्वेश्चन। पर इसमें एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे इन लोग ने लिखा है लेक्सोग्राफिकल स्मॉलर। तो लेक्सोग्राफिकल क्या होता है कि हम लोग जो अल्फ़ाबेट्स हैं, जो हमारे लेटर हैं ए बी सी डी, उनको मैथमेटिकली कौन बड़ा है कौन छोटा है ऐसा हम लोग डिफाइन करते हैं। For example A is less than B, B बड़ा है ए छोटा है, तो वैसे ही सी बी से बड़ा है, डी सी से बड़ा है एंड सो ऑन। तो वो चीज़ को ध्यान में रख के हमें ये सीक्वेंस बनाना है, ये परम्यूटेशन बनाना है। इनने यहाँ एग्जाम्पल में दिया है S equals to A B, B C और C D, the six permutation in correct order दिया है उनने, और यहाँ पे उसका ये आउटपुट आएगा। तो ये चीज़ ध्यान में हमें देना है और ये डिक्शनरी के फॉर्मेट में है, तो उसे कैसे कोड में करना है देखते हैं। तो आइए कोडिंग पार्ट देखते हैं। और यहाँ पे उनने एक इंट नेक्स्ट परम्यूटेशन करके पहले से ही फंक्शन बना के रखा है, जिसके दो पैरामीटर्स है, इंट एन और कैर एस। तो यहाँ पे स्टार स्टार है मतलब वो स्ट्रिंग है, डबल स्ट्रिंग है, मतलब टू डी एरे समझ सकते हैं आप, कंसीडर कर सकते हैं उसे। फिर int I equals to N minus one, तो जितना भी इनपुट होगा तो आई का वैल्यू उससे कम होगा क्योंकि जीरो से इंडेक्सिंग चालू हो रहा है। और यहाँ पे वाइल लूप में हम चेक कर रहे हैं कि आई जीरो से बड़ा है, उसी टाइम पे स्ट्रिंग कॉपी एस का जो फर्स्ट वैल्यू है, मतलब एस अगर वन है तो वन माइनस वन जीरो, मतलब जीरोथ एलिमेंट, और एस का यहाँ first element is greater than equals to zero, या तो जीरो या उससे बड़ा है, मतलब पहला एलिमेंट ए है, तो हम जैसे इनपुट में यहाँ पे पहला एलिमेंट ए है और वो ए है तो हम आई को एक से कम करेंगे, नहीं तो हम लोग आगे ये कंडीशन चेक करेंगे, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है इस कंडीशन में आई जीरो से कम हो जाए, तो जब वो कम होगा तो रिटर्न जीरो, रिटर्न जीरो मतलब रिटर्न फॉल्स करना है हमें। ये कंडीशन खाली चेक करने के लिए कि ए के बाद क्या है, बी है, सी है, कि हमें नहीं पता, रैंडम इनपुट हो सकता है। जैसे यहाँ पे ए के बाद बी सी इनपुट है, ऐसा भी हो सकता है ए के बाद ए बी सी हो या ई एफ जी हो, ऐसा ज़रूरी नहीं कि सीक्वेंस में हो। तो हर बार ये हमें चेक करना पड़ेगा कि ए के बाद वाला जो एलिमेंट है वो कौन सा है। उसे चेक करने के बाद फिर यहाँ पे हम नेक्स्ट एलिमेंट को ले रहे हैं और नेक्स्ट एलिमेंट को भी चेक करें कि ए के बाद बी है, फिर उसके बाद क्या है। ये दोनों हो जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम इंटरचेंज करा रहे हैं कि जो अगर बड़ा है जैसे ए या बी, तो अगर बी पहला है ए बाद में तो इंटरचेंज होगा क्योंकि छोटा पहले आएगा ए पहले आएगा, तो उन्हें इंटरचेंज यहाँ पे हम लोग करा रहे हैं। अब नीचे ये जो वाइल लूप ये आप देख रहे हैं ये रिवर्सिंग के लिए है।
और रिवर्सिंग यहाँ पे क्यों ज़रूरी है? क्योंकि कुछ सैंपल केसेस में, जैसे यहाँ पे मैंने एक टेस्ट केस रन किया था बिना इस वाइल लूप के रिवर्सिंग के तो यहाँ पे आपको एक आउटपुट में मैं चेंजेस दिखाता हूँ, जैसे ये टेस्ट केस हम पास कर रहे हैं। पर ये वाला पास क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहाँ पे जब हम लोग वो रिवर्सिंग का जो है कॉन्सेप्ट तो दो बार वो करना है, दो बार प्रिंट करना है, वो दो बार प्रिंट क्यों नहीं कर रहा है? यहाँ पे A B C B C और बी सी बी सी ए तो ये दो यूनिक थे तो उसने वो कर दिया, पर ये सेकंड वाला उसने प्रिंट नहीं किया क्योंकि बी सी के बाद फिर से उसको बी सी प्रिंट कराने में ये प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि हमारा कोड उसके लिए एप्लीकेबल नहीं था, इसी के लिए हमने रिवर्सिंग वाला लिखा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं क्या रिवर्सिंग की बात कर रहा हूँ कि एस ऑफ आई में जो है उसको टेम्प में डाल रहे हैं, फिर जे का जो चीज़ है वो आई में डाल रहे हैं और जे का वापस टेम्प में हम लोग डाल रहे हैं। तो ये रिवर्सिंग का कॉन्सेप्ट है, अगर आपको पता होगा तो। इसे आप स्वैपिंग भी कहते हैं और उसको करने से ये वाला जो पार्ट हमारा स्किप हो गया था वो हो जाएगा। तो मैं एक और बार रन कोड करता हूँ और इस बार दोनों टेस्ट केस वो राइट आने वाला है। आप देख सकते हैं इस बार फर्स्ट वाला टेस्ट केस तो राइट ही आ रहा है और सेकंड वाले में भी वो वाला पार्ट जो मिस हो रहा था वो भी इंक्लूड हो गया। अब सबमिट करके देखते हैं सारे टेस्ट केसेस के लिए वो ट्रू ही आने वाला है। सो, हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है Variadic फंक्शन इन सी और इसके अंदर सिंपली हमें क्या करना है, जैसे कोई भी आप फंक्शन डिक्लेयर करते हो यूजर डिफाइन, तो उसके पैरामीटर्स होते हैं। तो इसमें हम लोग कितने एन नंबर्स ऑफ पैरामीटर्स को एज इनपुट उसमें पास कर सकते हैं, उस चीज़ के ऊपर ये प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे उन्हें थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है कि नंबर ऑफ टेस्ट केसेस जो इनपुट जाएंगे, यहाँ पे उन्हें फर्स्ट लाइन में लिखा है, तो वो वन से और फिफ्टी के अंदर, फिफ्टी और फिफ्टी के अंदर होना चाहिए। और नेक्स्ट है एलिमेंट जिनके ऊपर हमें बहुत सारे ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं। तो यहाँ पे तीन आउटपुट है, answer correct, answer correct, answer correct. तो हमें बेसिकली करना ये है कि उनने ऑलरेडी यहाँ पे नीचे तीन फंक्शंस बना के हमें दिए हुए हैं कोड में। तो फर्स्ट फंक्शन है सम, तो हमें उसमें सिंपली सबका जो इनपुट है उनके जो एलिमेंट्स हैं उनका सम मतलब एडिशन करके टोटल को रिटर्न करना है। नेक्स्ट है कि उन सारे इनपुट में से कौन सा सबसे कम वाला है और नेक्स्ट फंक्शन जो है उसमें सबसे कौन सा ज़्यादा वाला है। तो ये मीडियम लेवल का क्वेश्चन है और इसका कोडिंग पार्ट इतना टफ नहीं है, मैंने पहले से करके रखा है और उनने बहुत सारे पार्ट हमारे लिए पहले से ही करके रखे हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं कह रहा था कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स, तो यहाँ पे वो लोग पहले तीन एलिमेंट को सेंड कर रहे हैं। फर्स्ट वाला केस ये हो सकता है, नेक्स्ट केस में वो लोग यहाँ पांच एलिमेंट को सेंड कर रहे हैं और इनने एक लास्ट केस कंसिडर किया है जिसमें लोग दस एलिमेंट को वो लोग सेंड कर रहे हैं एज इनपुट। तो मैंने कोड यहाँ पहले से करके रखा है, शॉर्ट में आपको फटाक से समझा देता हूँ। यहाँ पे सम में हम क्या कर रहे हैं, लिस्ट जहाँ पे स्टार्ट हो रहा है उसे कंसिडर कर रहे हैं और जो भी एंड हो रहा है उसे कंसिडर कर रहे हैं और फॉर लूप में हर एक को ऐड करा रहे हैं। क्यों फॉर लूप? क्योंकि नंबर ऑफ इनपुट एक से ज़्यादा है और ऐड करके हम लोग सम को रिटर्न करना है सिंपली। तो यहाँ से जो भी टोटल नंबर ऑफ इनपुट होगा एलिमेंट्स का वो ऐड होगा और रिटर्न हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, मिनिमम वैल्यूज ढूंढ रहे हैं। तो यहाँ पे मिनिमम वैल्यूज को कंसिडर करने के लिए min equals to max underscore element और मैंने इंट ए पी लिया है। तो जो ए पी में होगा और जो मीन है उन दोनों को कंपेयर करेंगे। अगर ए पी बड़ा है तो हम ए पी को डायरेक्ट प्रिंट करेंगे, ए पी बड़ा नहीं मीन बड़ा है तो उसे हम लोग ए पी का वैल्यू, जैसे यहाँ पे आप कंसिडर देख सकते हैं कि मैंने इफ़ कंडीशन में क्या किया है कि if A P is less than mean, मतलब मीन बड़ा है क्योंकि मीन में हमने क्या किया मैक्स एलिमेंट, और आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो उनने ऑलरेडी मैक्स एलिमेंट का वैल्यू दिया है और मिनिमम एलिमेंट का भी वैल्यू दिया है, तो ऑब्वियसली वो वन से तो बड़ा होगा। और यहाँ पे जो मैक्स एलिमेंट है मतलब वो लार्जेस्ट वैल्यू है क्योंकि यहाँ पे उनने दिया है कि इससे इक्वल या इससे कम होना चाहिए। तो अगर ये वाला पॉइंट है एपी जो हमने यहाँ पे किया है एपी लास्ट वैल्यू से कम है, तो हम क्या करेंगे एपी का वैल्यू मिन में ट्रांसफर कर देंगे और मिन को प्रिंट करेंगे, तो मिनिमम ढूंढ के निकालेगा सब में से। सेम कॉन्सेप्ट मैंने मैक्स में किया है, बस वहाँ पे लेस देन की जगह पे ग्रेटर देन साइन है और मैक्स को प्रिंट करा है। और ऑलरेडी मैं टेस्ट केस को रन करके देख चुका हूँ और आउटपुट राइट आ रहा है। एक बार बस आपका आउटपुट भी मैं समझा देता हूँ सैम्पल टेस्ट के जीरो में। तो ये तीन इनपुट उनने दिए हैं और उनका आउटपुट पहले सम होना चाहिए, तो आप इन तीनों का ऐड करके देख सकते हैं यही आने वाला है। उनमें मिनिमम सबसे छोटा नंबर ये है और मैक्सिमम सबसे बड़ा नंबर ये है, तो उन्हें ये आउटपुट चाहिए। सेम ऐसा उन लोग ने फाइव एलिमेंट उसी टाइम पे पास किया है और नेक्स्ट टेन एलिमेंट पास किया है और सब में आउटपुट आपका करेक्ट आना चाहिए, तो correct answer correct answer correct answer तीनों के लिए आ रहा है। अब आप सोच रहे हैं कि सेम टाइम पे तीन, पाँच और दस कैसे एलिमेंट पास हो रहे हैं, तो वो यहाँ पे आप अगर देख सकते हैं तो int count comma dot dot dot, तो ये जो कॉमा डॉट डॉट है वो कंटिन्यू होते जा रहा है कि n numbers of input as parameters हमारा ये सम ले सकता है। सेम हमारा ये जो फंक्शन है मीन वो भी ले सकता है और सेम इंट काउंट जो फंक्शन है मैक्स के लिए हमने जो इसमें किया है वो भी ले सकता है। इन काउंट सब में कांस्टेंट है क्योंकि वो काउंट हमें चाहिए कि गिनने के लिए कितने सारे नंबर्स हैं टोटल। तो होप आपको ये कोड समझ गया होगा। इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा ये कोड का भी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और सबमिट कोड करके देखते हैं कि सारे टेस्ट केसेस के लिए राइट आ रहा है कि नहीं, और नेक्स्ट चैलेंज पे बढ़ेंगे। तो आप देख सकते हैं सारे टेस्ट केसेस के लिए राइट आ रहा है और नेक्स्ट चैलेंज पे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट प्रॉब्लम है Small Triangles and Large Triangles. इसके अंदर हमें करना क्या है कि हमें इनपुट में फॉर एग्जांपल यहाँ पे उन्हें तीन इनपुट दिए, मतलब तीन अलग ट्रायंगल्स के साइड दिए हैं ए बी सी, और हेरोन्स फार्मूला से हमें उनका एरिया कैलकुलेट करना है। तो हेरोन्स फार्मूला यहाँ पे उनने हमें दिया है कि क्या है, और उसमें जो ये पी है तो वो सेमी पेरीमीटर है क्योंकि ट्रायंगल का perimeter is A plus B plus C, तीनों साइड का एडिशन होता है बाई टू, मतलब वो सेमी हो गया है। तो यहाँ पे इसका यूज़ करके हमें इसमें करना है सॉर्टिंग। फॉर एग्जाम्पल जिसका सबसे कम एस का आंसर आएगा, मतलब एरिया का आंसर आएगा, तो वो सबसे फर्स्ट आएगा, फिर उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा। यहाँ पे उन्हें एक एग्जाम्पल में एक्सप्लेनेशन में दिया हुआ है। तो मैंने ऑलरेडी कोड करके रखा है और काफ़ी ईजी है इसका, इसके उसमें कुछ नहीं करना है। और सॉर्टिंग के लिए मैंने बबल सॉर्ट टेक्निक यूज़ किया है, तो हम वो करेंगे।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उनने void sort by area direct एक फ़ंक्शन बना के रखा और उसे इंट मेन में यहाँ पे उनने कॉल किया है। तो हम बस इसी फ़ंक्शन के अंदर हमारा बिज़नेस लॉजिक लगाने वाले हैं। तो यहाँ पे पहले मैंने मैलॉक करके यूज़ किया है क्योंकि मुझे नहीं मालूम कि लेंथ कितना होने वाला है और आप 100 एरे का साइज़ 200 500 देने से अच्छा आप भी मैलॉक यूज़ करिए, डायनामिक मेमोरी एलोकेशन यूज़ कर सकते हैं। फिर हम लोग यहाँ पे फॉर लूप में क्या कर रहे हैं, वैल्यूज़ को इन इनपुट में ले रहे हैं। अब उसके पहले दो चार चीज़ यहाँ पे देखने वाली है कि जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं हर जगह मैंने T R T R use किया है, तो ये मैंने टी आर क्यों यूज़ किया है, बिकॉज वो ए बी सी जो वैल्यू है वो स्ट्रक्चर के अंदर है, स्ट्रक्चर का नाम ट्रायंगल है और यहाँ पे स्ट्रक्चर का जो हम एज पैरामीटर पास कर रहे हैं उनने टी आर दिया है, तो हर जगह मेरे को टी आर लिखना है। अब T R of I dot A मतलब जो फर्स्ट एलिमेंट है वो ए का वैल्यू लेके आएगा, फिर उसमें ऐड कर रहे हैं हम लोग सेकेंड आई जब इंक्रीमेंट होगा तो बी का और फिर सी का बाई टू। तो यहाँ पे पी कैलकुलेट कर रहे हैं हम लोग, पी ऑब्वियसली वो फ्लोट में आ सकता है, इसके लिए फ्लोट में लिए। अब उसका जब एरिया कैलकुलेट होगा तो आप देख सकते हैं फॉर्मूला में पहले काफ़ी अंदर सब्ट्रैक्शन है, फिर मल्टीप्लिकेशन है, फिर स्क्वायर रूट है, तो वो शायद पॉइंट ज़्यादा आंसर पॉइंट में ज़्यादा आ सकता है, पॉइंट सिक्स डिजिट हो सकता है, पॉइंट एट डिजिट हो सकता है, या तो अगर आप फ्लोट ले लेंगे तो राउंड ऑफ कर देगा, तो हम नहीं चाहते वो राउंड ऑफ करे, इसके लिए यहाँ पे मैंने डबल लिया है और यहाँ पे हम वैल्यू एम में स्टोर कर रहे हैं। फिर area I equals to float M, तो कन्वर्ट करना पड़ेगा बिकॉज यहाँ पे हर चीज़ फ्लोट में है और हमने डबल ये किया है, तो एम को हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं फ्लोट में। फिर यहाँ पे हम लोग बबल सॉर्ट कर रहे हैं कि पहले एरिया हमने तीनों का कैलकुलेट कर लिया। अब तीनों का एरिया कैलकुलेट होने के बाद जो सबसे जिसका कम एरिया है वो टॉप पे आना चाहिए, फिर उससे बड़ा उससे बड़ा। यहाँ बबल सॉर्ट टेक्निक का यूज़ किया है हमने और कोड रन करके देखते कोई एरर है नहीं है तो सबमिट कोड करके सारे टेस्ट केसेस के लिए देखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कोई एरर नहीं है, सबमिट कोड करके चेक करते हैं। तो यहाँ पे बाकी सारे टेस्ट केसेस के लिए फेल हो रहा है, तो देखते हैं कि वो एरर क्या है। तो यहाँ पे मिस्टेक ये था कि मैं ट्रायंगल्स के साइड के हिसाब से चेक कर रहा था, तो बाय डिफ़ॉल्ट वो फर्स्ट केस में राइट आ गया, क्योंकि फर्स्ट केस में थ्री फोर फाइव छोटा वैल्यू है, फिर फाइव ट्वेल्व थर्टीन और seven twenty four twenty five सबसे बड़ा है, तो आउटपुट राइट आ गया। पर हर केस में ऐसा नहीं था, क्योंकि हमें कंडीशन ये दिया गया था कि उनके एरिया के हिसाब से उन्हें सॉर्ट करना है। तो यहाँ पे मैंने एक एक्स्ट्रा कोड को ऐड किया है तीन लाइन को, और आप सबमिट करेंगे तो सब कुछ राइट ही आने वाला है सारे टेस्ट केसेस के लिए। तो आप देख सकते हैं सारे टेस्ट केसेस के लिए वो राइट ही आ रहा है। और नेक्स्ट कोड पे चलते हैं। तो नेक्स्ट चैलेंज हमारे उसमें है Sorting Array of Strings, और इसका डिफिकल्टी लेवल हार्ड है और टोटल चार हार्ड डिफिकल्टीज क्वेश्चंस बाकी है, उनमें से फर्स्ट ये है। और इसको समझना भी थोड़ा कॉम्प्लेक्सिटी है तो मैं इजी में समझा देता हूँ।
लेक्सिकोग्राफी के ऑर्डर के हिसाब से हमें चीज़ें सॉर्ट करनी है। चीज़ें मतलब स्ट्रिंग दिया गया होगा, जैसे एग्जांपल यहाँ पे हमें चार इनपुट में चार स्ट्रिंग्स दिए हैं। अब उन्हें सॉर्ट कैसे करना है, to sort the string into lexicographical by non increasing order. Non increasing order और यहाँ पे नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर। सिंपली वो लोग डायरेक्ट क्यों नहीं लिख रहे थे, नॉन डिक्रीजिंग मतलब इंक्रीजिंग और नॉन इंक्रीजिंग मतलब डिक्रीजिंग। वो लोगों ने कंफ्यूज करने के लिए बस थोड़ा सा ये इंग्लिश में नॉन इंक्रीजिंग नॉन डिक्रीजिंग दिया है। तो पहले वाले में हमको इंक्रीजिंग ऑर्डर लिखना है। इंक्रीजिंग मतलब पहले एफ आएगा फिर क्यू एस डब्ल्यू, तो ये वाला ऑर्डर राइट है इंक्रीजिंग। डिक्रीजिंग मतलब इसी का उल्टा आएगा, पहले डब्ल्यू आएगा एस क्यू और एफ, तो ये भी सही है, ये दोनों तो समझ गए। थर्ड वाले में उनने कहा है कि sort by number of distinct character, तो पहले उनमें कितने कैरेक्टर हैं कैसे हैं वो देखना है। तो पहले तो आप देख सकते हैं ये जो दोनों हैं उनमें तीन तीन लेटर्स हैं जो उन्हें कैरेक्टर्स कहते हैं हम प्रोग्रामिंग में, और फिर नीचे इसमें चार है और लास्ट वाले में पाँच है, तो उस हिसाब से सॉर्ट करना है। पर उसमें भी एक कंडीशन उनने दी है कि वो नॉन डिक्रीजिंग मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में होना चाहिए। इंक्रीजिंग ऑर्डर मतलब क्यू के बाद एस, एस के बाद डब्ल्यू। अब आप बोलेंगे एफ लास्ट में क्यों है, क्योंकि उसके नंबर्स ऑफ कैरेक्टर्स लेटर्स पाँच से ज़्यादा है तो वो लास्ट में आएगा कंडीशन के हिसाब से। और लास्ट वाला है हमको सॉर्ट करना है उसके लेंथ के हिसाब से, और वो सेम ही चीज़ होगा, इसी का सेम आउटपुट आएगा क्योंकि लेंथ भी तीन तीन चार और पाँच, और सेम कंडीशन अप्लाई करनी है हमें कि वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में होना चाहिए, तो क्यू एस डब्ल्यू और लास्ट में वो एफ आ रहा है। तो अब आपको ये समझ गया होगा, और इसका कोड मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, इसका कोड मैं आपको अभी रन कोड करके दिखाऊंगा, कोई एरर नहीं, और सबमिट कोड करके दिखाऊंगा, और डिस्क्रिप्शन में मैं सारा कोड दे दूंगा, सारे हार्ड क्वेश्चंस का कोड मैं दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने कोड कर दिया है, अब रन कोड करके देखते हैं कि कोई एरर आता है कि नहीं आता है। और सेम कोड मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कोई एरर नहीं आया है, सेम आउटपुट आ रहा है। सबमिट कोड करके देखते हैं, सारे टेस्ट केसेस के लिए भी ये राइट आने वाला है। और नेक्स्ट हार्ड चैलेंज पे बढ़ते हैं और देखते हैं कि उसके अंदर क्या है। नेक्स्ट डिफिकल्टी जो हार्ड लेवल पे हम देख रहे हैं उसमें नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो Querying the Document है। और यहाँ पे उन्होंने थोड़ा डॉक्यूमेंट के बारे में एक्सप्लेन किया है कि it is a representation of paragraph. Paragraph किससे बनते हैं, कलेक्शन ऑफ सेंटेंस से। सेंटेंस किससे बनते हैं, बहुत सारे वर्ड से। और वर्ड्स किससे बनते हैं, बहुत सारे लोअर और अपर केसेस इंग्लिश कैरेक्टर्स से। तो हमें इस प्रोग्राम में करना ये है कि हमें इनपुट में एक सेंटेंस दिया जाएगा, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बड़ा सेंटेंस दिया जाएगा। और आउटपुट में उन्होंने पहले क्या कहा है कि आउटपुट में वो एंटायर स्टेटमेंट जो है हमें इनपुट वो प्रिंट होना चाहिए। उसके बाद जहाँ पे फुल स्टॉप है तो उसका फर्स्ट पार्ट, क्योंकि इसमें दो पार्ट है, फुल स्टॉप मतलब दो पार्ट हो गए, तो सेकंड वाले क्वेरी में ये पूछा है कि उसका फर्स्ट पार्ट प्रिंट होना चाहिए। थर्ड वाले क्वेरी में ये पूछा है कि वो जो सेकेंड था, हमने जो सेकेंड प्रिंट करा है उसका भी फर्स्ट वर्ड प्रिंट होना चाहिए। मतलब ये एक एंटायर पैराग्राफ है, उसमें दो पार्ट है, फिर उसका पहला पार्ट प्रिंट करा सेकंड क्वेरी, और थर्ड में उसका पहला वर्ड प्रिंट कराओ। तो सेम मैं इसका कोड करके आपको आउटपुट दिखाऊंगा कि सारे टेस्ट केसेस के पास होगा, और डिस्क्रिप्शन में मैं नीचे इसका कोड आपको दे दूंगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करते ही हमारा फाइव स्टार हमें मिल चुका है और इसे शायद ये लोग गोल्ड कहते हैं, गोल्ड वाला पार्ट है। और जो मैंने कोड किया है वो चल भी रहा है आपके सामने। एक बार मैं वापस रन करता हूँ, कोई एरर नहीं आएगा। सेम कोड मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सेम आउटपुट आ रहा है और सबमिट कोड करेंगे। मैं कोड क्यों नहीं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, because अगर मैंने हार्ड लेवल का एक कोड एक्सप्लेन किया तो ये वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगा, वन आवर टू our का हो जाएगा, क्योंकि इसमें कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा है। इसके लिए मैं आपको रेडीमेड कोड सीधा नीचे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। आइए नेक्स्ट चैलेंज पे चलते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट चैलेंज क्या है। नेक्स्ट प्रॉब्लम है Structuring the Document और ये Querying the Document जैसा सेम क्वेश्चन है। इसमें यहाँ पे लोग ने एक्सप्लेनेशन में दिया है the first query return the second paragraph. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें दो उन्हें सेंटेंसेस दिए हैं जिन्हें लोग पैराग्राफ कह रहे हैं। तो फर्स्ट वाला है लर्निंग सी is fun और सेकंड वाला है learning pointer is more fun, it is good to have pointers. तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, फर्स्ट आउटपुट सेकंड पैराग्राफ, तो सेकंड ये है हमारा, तो वो पहला आना चाहिए। फिर नेक्स्ट है second query returns the first sentence of first paragraph. तो जो सेकंड उनने आउटपुट मांगा है, सेकंड आउटपुट मांगा है, वो फर्स्ट पैराग्राफ का फर्स्ट सेंटेंस को प्रिंट करना चाहिए। तो फर्स्ट पैराग्राफ में एक ही सेंटेंस है, वो यहाँ पे प्रिंट हो रहा है। और लास्ट वाला क्वेरी उनने ये कहा है the third query returns the first word of the first sentence of first paragraph. तो हमारा फर्स्ट पैराग्राफ ये है, उसका फर्स्ट सेंटेंस भी ये है और उसमें फर्स्ट वर्ड लर्निंग है, तो यहाँ पे लर्निंग आउटपुट में आना चाहिए। तो इसका कोड मैंने ऑलरेडी करके रखा है, बस रन करके देखते हैं कोई एरर है कि नहीं, और सबमिट कोड करेंगे। और ये कोड मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सारा टेस्ट केसेस के लिए ट्रू ही आने वाला है, करेक्ट ही आने वाला है। तो आप देख सकते हैं सारा टेस्ट केसेस इसके लिए राइट आया है। और लास्ट कोड पे बढ़ते हैं, हमने 24 सॉल्व कर लिए हैं 25 में से। तो यहाँ पे जो लास्ट प्रोग्राम है वो है Post Transition का, और मैंने कोड करके आउटपुट जनरेट करके देखा, सारे टेस्ट केसेस के लिए सही आ रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं 20 में से 25 चैलेंज हमने सॉल्व किया है। अब इस क्वेश्चन के अंदर उनने पूछा क्या गया है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पे उनने दो टाउन दिए हैं, एक उनके अंदर पैकेजेस हैं, पैकेज बी और पैकेज ए। तो इसमें हमें चेक करना है कि जितने भी पैकेज हैं उनका वेट क्या है। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे फॉर ईच पोस्ट ऑफिस के लिए मिनिमम वेट क्या है, मैक्सिमम वेट क्या है, और उसके अकॉर्डिंग हम लोग बी से सारा package first post office of A में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इसका भी मैंने कोड ऑलरेडी करके रखा है, एक बार रन कोड करेंगे और ये कोड मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सबमिट कोड करेंगे, सारे टेस्ट केसेस के लिए राइट ही आने वाला है।
तो आप देख सकते हैं सारे टेस्ट केसेस के लिए हमारा कोड राइट ही आ रहा है। और मैं स्क्रॉल अप करके कुछ और आपको दिखाना चाहूँगा कि जब मैंने स्टार्ट किया था तो मेरा रैंक कुछ लैक्स में था, पर अब जब मैंने सारे 25 में से 25 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, चैलेंजेस को सॉल्व कर लिया है, तो वर्ल्ड वाइड मेरा रैंक हैक HackerRank के ऊपर नंबर वन पे आ गया हूँ मैं। मैंने सारे चीज़ें सॉल्व कर लिए हैं। अब मेरा पॉइंट है यहाँ पे 620, कोई और वर्ल्ड में होगा जिसको 620 से ज़्यादा आएगा तो वो रैंक वन हो जाएगा और मैं रैंक टू पे आ जाऊँगा। तो हमने सारा सी के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है, आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर चुके हैं हम लोग। नेक्स्ट टाइम मैं आपको इसमें पाइथन के सर्टिफिकेशन के क्वेश्चन सॉल्व करूंगा और नेक्स्ट हम लोग चैलेंज लेंगे पाइथन सॉल्व करने के। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, जितना हो सके उतना शेयर करिए और कुछ नहीं समझा तो नीचे कमेंट करिए। तब तक के लिए बाय।